उलुल फ्रेंद्स, चेसिक रश्णा मारा कीचन मा तमारू स्वागदचे। कोबस टेस्टी बन से आ वेफर ने एकदम पोची बनावा माटे साबू दाना आने बटेटानू माप केटलू लेवू अने तेनी खीची कई रित्ना बनावी तेहूं तमने एकदम सरल रित्ती बत्तावेश। तो बाड़को थीले ने वड़ीलो सूती बत्ता नेजभावे तेवी एकदम सरस पोची बेफर बनावी शू तो चलो मारी साथ रेशीपी स्टार्ट करिये। रेशीपी स्टार्ट करिया पेला जो तमने मारी रेशीपी गमती वेने हजू सुधी चैनल ने सब्सक्राइब ना करी वोई तो प्लेई सब्सक्राइब कर जो ने बाजू मा आपेल बेल ऐकन प्रेस कर जो एतले नवी नवी रेशीपी ना नोटिफिकेशन मड़ता रहे। सव थीपेला एक दम पोची साबुदाना बटेटानी वेफर बनावा माटे आप्रे साबुदानाने पलाडी दईये। तो तेना माटे में आहिया ब्यक किलो साबुदाना लिधाचे। तो तेने एक मोटा वासन मा लेशू अने तेने त्रण चार पानी थी सारी रितना तो साबुदानाने त्रण चार पानी थी में सरस्रितना दोई लिधाचे। हवे साबुदाना डुबे तेटलू पानी नाखी शू। 2 किलो साबुदाना मा में 4 लिटा जेटलू पानी नाख्यू छे। अवे तेने ओवर्नाइट पलाडी देशू। जो तमारी पसे टाइम ना होई तो साबुदाना छती 7 कलाक मा पन सरस्रितना पलडी जेसे। साबुदाना ने पानी मा सारी रितना मेक्स करी देए। तो तमे जोई सको छो साबुदाना परफेक पलडी गया छे। आ रितना प्रेस करीए एटले सरस्मेस थाई जेए। अवे साबुदाना ने बाफी लेशू। बाफ्वा माटे मिया हिया एक मोटो वासन लित्युचे। कारण के मारे 2 किलो साबुदाना छे एटले मोटो ज्वासन लेवू पडशे। तेमा 2 लिटर जेटलू पाणी गरम मुकीशू। पाणी गरम था एटले तेमा स्वाधनुसर सिंधवनीमा नाखीशू। आवे फर व्रत उपवासमा पन खाई सका एटला माटे तेमा सिंधवनीमा नाखीशू छे। त्यार बात तेमा बेचमची आदूमर्चानी पेस्ट नाखी शुँ, आदूमर्चानी पेस्ट तम्हे तमारा टेस्ट प्रमाने प्लस मैनस करी सको छो, बिल्कुल ना नाखवी होई तो तेने स्कीप पन करी सको छो, जो तमारे आमा आकुजीरू तल मरी पाउडर पनु तो ते पन नाखी सको छो बद्धूर सारी रेतना मेक्स करी लए और पाणी ने उकड़वा देशू पाणी सरसुकड़ी गई उचे तो गरम पाणी मा पलाडेला साबुदानाने नाखी सु जो साबुदाना पलाडिया हो ए त्यारे तेमा थोडू करू पाणी हो ए तो ते पाणी साथे साबुदाना आमा उमेरी देवा और खास जो वधारे पलतू पाणी हो ए तो पाणी काठी लेऊ नै तर खेचु ठीलू थाई जसे साबुदानाने पाणी मां सारी रितना मेक्स करी लए साबुदाना एकदम सरस ट्रांजफरंट थाए तियां सुती पकावीशु अने मिडियम गेसनी फ्लेम उपर आने बाफी लेशु तेने आ रितना वच्चे वच्चे चलावता रहेशु एतले खीचु तड़िये चोटे ने साबुदाना बफ़ाई छे तियां आपने फटापट बटेटाने मेश करी लेशु बटेटाने में पहला बाफी ने ठंडा करी लिताचे बियक किलो साबुदाना निसा में बियक किलो बटेटा लिताचे बटेटाने आपने मेशर्थी मेश करीशू तो बटेटाने कणी रही जसे एटले एकदम स्मूथ मेश करवा माटे मी अहीं सेव पड़वानो संचो लिद्धू छे तो तेमा आरितना गाठियानी चक्री फिट करीने तेमा बटेटाने भरीशू तो तमें जोई सको छो बटेटा सरस रितना मेश थाई छे संचानी चग्या ये तमें गाजर छीनवानी खमणी होई तेना थी पन तमें मेश करी सको छो तो आ रितना बटेटाने मेश करी लेशू तो एक दमसर स्मू th बटेटानो मावो तयार थाई गयाँ छे हवे शाबुदानाने जोईल लईये तो साबुदाना पन लगपक ट्रान्सफरंड थाई गया छे अने ते बराबर बफाई गया छे साबु दाना प्रोपर तयार थया छे के नई, तिये हुँ तम ने बतावूं। तो साबु दानामा आ रितना चमचो उपो राखी सु, तो कोईपन सपोर्ट वगर आ रितना उपो रहे, तो मानमू के खिचू परफेक तयार थय गईू छे। अवे आपने बाफेला बटेटाने मेश करीने तयार करिया छे, ते साबु दानामा उमेरी दईए। बटेटा उमेरीने तेने साबु दानामा सारे रितना मेक्स करी दईए। आ प्रोसेस ने थोड़ी स्पीड मां करीशुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु अने बटेटा मिक्स करी ने पन खीचु चे करी शको छो, तो आ रितना चमचों, आ रितना कोई सपोर्ट वगर उपोर राखो अने उपोर रही चे तो खीचु परफेक छे तेम मानुवू, अवे गेस्नी फ्लेम बंद करी देशू, अने खीचा ने 10-15 मिनिट माटे हसे ने तो चक्री जड़व्थी पड़ी जसे, एटले खीचु वधारे ठंडू ना थवा देवू, आ चक्री ने तमे आ पीतर ना सेव पाडवाना संचा मा स्टार वारी चक्री फिट करे ने पन पाड़ी शको छो, पन खुब जयासा ने थी और एकदम जड़व्थी चक् प्लास्टिक ने चाड़ी कोथली नो उप्योग करूँ छू, तो में कोथली मा कट करीली तूँछे, तमारे व्यफरने चाड़ी पतली जेवी करवी वोई ते रितना कट करवानू, हवे आ कोथली मा आपने खीचु परी देशू, आ संचा करता आ मने वधारे सहलू लागे जे फटा फट पड़ी जसे, आवे फर पड़वा माटे में प्लास्टिक पाथरियू छे, आवे कोथली वड़े चकरी पाड़ी शू, तो तमें जोई सको छो फटा फट थाई छे, संचा करता पन एक दम जड़प्ती थाई छे, जुव तमें एक दम सहली रिते पड़े छे, आने फटा फट आरी तेहूं गाठियाना शेप माँ वेफर पाड़ू छू, आने ते जड़प्ती सुकाई जाई छे, आने तेने तड़वा माँ पन आसानी रहे छे, तमारे गोड़गोड चकरी ना शेप माँ वेफर करवी होई, तो ते रितना पण करी शकाई, तमें जोई शको छो, संचो परवानी माथा कूटवगर, तमें आ रितना वेफर बनाव सो, तो जड़प्ती पड़ी जरसे, अने आखी चु थोड़ू गरम छे, एटले आ वेफर ने पाडवा माँ खुब जोचो समय लागे छे, आ रिती आपने बधी ज वेफर ने पाड़ी लेशु, तो तमें जोई सको छो, बधी वेफर सरस्रीतना पड़ी गी चे, आटले वेफर पाडवा माँ मारे 30 मिनिट जे वो समय लागे छे, आवे आ वेफर ने तड़का माँ बधी वस सुकवी देशु, अत्वा वेफर एकदम सरस्रीतना पड़ी जाए, त्या सुधी शुकवानी छे, आवे बधी वस पच्छी तमें जोई सको छो, बधी बहुत सरस्रीतना पड़ी चे, आ रिते वेफर ने तो करी शको छो, अवे आपणे वेफर ने तड़ी शु, वेफर ने तड़वा माटे में पहला तेल गरम मुकी दी दी धु अतु, तेल गरम था, यह तले गरम तेलमा वेफर ने तड़ी शु, इसनी फ्लें मीडियम टू हाइ राखी शु, तो तमे जोई सको छो, आपणी काठी लेशु अने तेल नितारी लेशु तो जोताज खावानू मन्थाई जाई तेवी बनी छेन बाकी तो आ वेफर ने तमें व्रत के उपास मा पन खाई सक्षो अने आ वेफर ने एकदम अड़ुतानी साथेज तूटे जाई तेवी पोची बनी छे तो आ रितना परफेक मापलाई ने बटेटा साबु दाणानी व्यफर ने जरूर एकद्राई कर जो तो सारुखाव खूस रहो आविशरस रेशिपी जोवा माटे तमारो खोब-खोब आबार मारी रेशिपी ने लाइक कर जो शेर कर जो मारी चेनल ले सब्सक्राइब कर जो फरी मड़ीशू नवी रेशिपी साथे चेशिक राष्ण